नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPTET 2021 की ANSWER KEY के बारे में, साथ ही UPTET परीक्षा की और भी तमाम लेटेस्ट अपडेट को लेकर। तो वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक और सटीक जानकारियाँ सबसे पहले मिलती हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि सीटेट की ऑफिशियल ANSWER KEY को लेकर आपके जो क्वेश्चन पेपर हैं वो जारी कर दिए गए हैं, जिसकी जानकारी मैंने आपको पिछले वीडियो के माध्यम से दे दी है। जो भी संबंधित अभ्यर्थी हैं जाकर ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर बात की जाए UPTET परीक्षा को लेकर, तो जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि UPTET की परीक्षा आज कोरोना संक्रमण के बीच में करवाई गई, लेकिन ऐसे में कई अलग अलग चीज़ें देखने के लिए मिली। UPTET परीक्षा से लगभग लाखों अभ्यर्थी बिना परीक्षा दिए ही बाहर हो गए, चाहे वो कोरोना संक्रमण के डर की वजह से परीक्षा देने न गए हों, या फिर कुछ ऐसे अभ्यर्थी जो कि बसों के चलते यहाँ पे लेट हो गए, या फिर कुछ ऐसे अभ्यर्थी भी देखने के लिए मिले जो कि अपने परीक्षा केंद्रों पर तय समय पर नहीं पहुँच पाए, जिसके चलते उनको परीक्षा केंद्रों से बाहर बैठना पड़ा। और ऐसे में कई ऐसे भी मामले देखने के लिए मिले जहां पे बसों के माध्यम से फ्री यात्रा करवाई गई, तो कई ऐसे भी मामले देखने के लिए मिले जहां पे अभ्यर्थियों को धक्के मारकर बसों से बाहर निकाल दिया गया। इस प्रकार के वीडियो लगातार सोशल मीडिया पर वायरल होते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसको लेकर अभ्यर्थियों के माध्यम से सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि जब सरकार की तरफ से शासन आदेश जारी किए गए थे तो आखिर यहाँ पे जो कहीं ना कहीं प्रशासनिक अधिकारी हैं उनकी तरफ से रोडवेज के जो भी अधिकारी हैं उनको जानकारियाँ क्यों नहीं दी गई। अगर उनकी तरफ से जानकारियाँ दी गई थी तो इस प्रकार के मामले सामने क्यों आ रहे हैं। ये तो चलो जांच का विषय है, इसके ऊपर जांच होनी चाहिए, लेकिन लाखों ऐसे अभ्यर्थी जो कि परीक्षा देने से वंचित हो गए, चाहे वो कोरोना संक्रमण के चलते हो या फिर अगर इन बस के मामले को लेकर हो, या फिर पाँच से दस मिनट वो अपने परीक्षा केंद्र पर लेट पहुंचे, इसके चलते उनको अब बाहर बैठना पड़ रहा है और आगामी UPTET तक इंतजार करना होगा। लेकिन ऐसे में अगर बात की जाए UPTET की परीक्षा को लेकर, तो UPTET परीक्षा के ANSWER KEY के बारे में अगर बात की जाए तो आज का जो पेपर देखने के लिए मिला है वो कहीं ना कहीं हूबहू 2017 से मिलता जुलता भी दिखाई देखने के लिए मिला है। कई अभ्यर्थियों ने तो मुझसे ये भी कहा कि जो आप पेपर दिखाएं वो 2017 का है, लेकिन जब उन्होंने जाकर दोबारा से पेपर को चेक किया तो उनको पता चला कि पेपर 2017 का नहीं है, पेपर तो 2022 का है, लेकिन फिलहाल कहीं ना कहीं 2017 से मिलता जुलता देखने के लिए मिला है। कई ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि आप सभी के रिपीट कर दिए गए हैं 2017 से संबंधित। लेकिन ऐसे में अगर बात की जाए UPTET के पेपर को लेकर, तो छात्रों की तरफ से यहाँ पर दावा किया गया कि 2017 के ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो कि 2022 के पेपर के अंदर देखने के लिए मिल रहे हैं और बहुत सारे अभ्यर्थी इस चीज़ को लेकर सोशल मीडिया पर भी सवाल खड़े कर रहे हैं कि अधिकारियों के माध्यम से UPTET परीक्षा कराए जाने को लेकर दो महीने का समय लिया गया था, तो क्या कॉपी पेस्ट करने का कार्य किया गया या फिर जो भी चीज़ें आप सभी को देखने के लिए मिली हैं। फिलहाल अगर बात की जाए यूपी टीईटी की ANSWER KEY के बारे में, तो यहाँ से दोस्तों अगर बात की जाए एक एक क्वेश्चन की सारी की सारी ANSWER KEY आप सभी को वीडियो के माध्यम से दी जाएगी, जिससे कि आप सभी अपने क्वेश्चंस को बड़ी आसानी से मिला पाएँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। एक बार लाइक और शेयर अवश्य कर देना। बाकी अगर बात की जाए आंसर्स को लेकर, तो यहाँ से एक एक करके सारी जानकारी आप सभी को दे दी जाएगी। तो यहाँ पे आप सभी के सामने क्वेश्चन आ जाते हैं। पहला क्वेश्चन हम शुरू करेंगे, साथ ही आप सभी लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं, अगर बात की जाए सेट सी को लेकर, आपके पास सेट सी है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप सभी यहाँ से कहीं ना कहीं मिला सकते हैं अपने क्वेश्चन के अनुसार। यहाँ से पूछा गया कोलर किससे संबंधित है, चार ऑप्शन में से राइट आंसर आप सभी से पूछा गया था, तो ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर था, अधिगम के सिद्धांत को लेकर। इसके अलावा अगर बात की जाए ऑप्शन नंबर टू को लेकर, तो यहाँ से जानकारी आप सभी के सामने देखने के लिए मिलेगी। मैकडूगल के बारे में आप सभी से पूछा गया था संख्या को लेकर, तो 14 इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। इसके अलावा अगर बात की जाए नीचे आप सभी के सामने देखने के लिए मिलता है कि मानसिक उद्दीलन को लेकर प्रतिमान का प्रयोग निम्न में से किसके द्वारा किया गया, तो चार ऑप्शन आप सभी के सामने right answer option number three third इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा सृजनात्मक। इसके अलावा अगर बात की निम्न में से किसका प्रयोग कुत्ते के ऊपर था, तो ऐसे में आप सभी को याद रखना है प्रॉब्लम इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। मैंने एक पोस्ट भी की थी, इसके अंदर आप सभी को मैंने तीनों को एक साथ दिखाया भी था। उसी को लेकर अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने देखने के लिए मिलता है मौलिकता, और इसके अलावा अगर बात की जाए प्रवाह को लेकर, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। साथ ही अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा मूल प्रवृत्ति को लेकर। मैं जल्दी जल्दी आप सभी के क्वेश्चन को मिलवाने वाला हूं, जिससे कि आपका समय कम लगे और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप सभी मिला पाएँ। उसी को लेकर अगर बात की जाती है अपने अगले क्वेश्चन के बारे में कि सामाजिक विकास की प्रभावित करने वाले आप सभी से पूछे गए हैं, तो सामाजिक परिवेशन आप तत्व इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। इसी के साथ अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, अगला क्वेश्चन आप सभी को देखने के लिए मिलता है कि शारीरिक विकास का प्रमुख मुख्य नियम आप सभी से पूछा गया, चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, तो राइट आंसर होगा द्रुतगामी विकास का नियम। इसके अलावा अगर बात की जाए निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है। विकास के परिणाम के स्वरूप नवीनतम विशेषता और नवीन योग्यताओं के प्रकट होती हैं, चार ऑप्शन में से राइट आंसर आप सभी को याद रखना है, तो ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा डगलस हॉलैंड। इसके अलावा अगर बात की जाती है अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, पूर्व अनुभव के आधार पर संवेदना का अर्थ प्रदान कहलाता है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने राइट आंसर आपको याद रखना है, प्रत्यक्षीकरण इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। सीखने में प्रयास व भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने राइट आंसर आपको पता होना चाहिए थॉर्नडाइक।
इसके अलावा अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, औसत बुद्धि वाले बालकों की बुद्धि लब्धि का स्तर होगा। चार ऑप्शनों में से राइट आंसर आपको याद रखना है, नब्बे से लेकर एक सौ नौ इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। निम्न में से कौन से तरल क्रिस्टीय बुद्धि के प्रतिमान के प्रतिपादक थे? चार ऑप्शन आप सभी के सामने, राइट आंसर आप सभी को याद रखना है, तो ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ अगर बात की जाती है अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, क्रिया प्रसूत के अधिगम सिद्धांत को लेकर पूछा गया था, तो इसकी ना इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। इसके अलावा ब्लू प्रिंट के बारे में क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया था, तो परीक्षण निर्माण ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगर बात की जाती विकास को लेकर, तो यहाँ पे आप सभी से पूछा गया कि विकास की अवस्था निम्न में से किसने दिया था, तो प्याजे इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। अगर बात की जाती एम पी पी आई परीक्षण का उपयोग निम्न में से किसके द्वारा किया गया, तो चार ऑप्शन आप सभी को याद है, पर्सनैलिटी से संबंधित था, ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगर बात की जाती है अधिगम हेतु निम्न में से क्या सर्वाधिक आवश्यक है, तो रुचि इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। इसी के साथ अगर बात की जाती है अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, जो कि आप सभी के सामने शैशव काल को लेकर है, तो जन्म से लेकर दो वर्ष इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। इसी के साथ अगर बात की जाती है अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, कोहलर अपने प्रयोग में यह सिद्ध करना चाहते थे कि अधिगम, चार ऑप्शन आप सभी के सामने राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसी के साथ अगर बात की जाए किसने पाठ योजना की पंचपद प्रणाली प्रतिपादित की, चार ऑप्शन आप सभी के सामने, तो हर्बर्ट इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ निम्नलिखित में से ग्रंथियों के आधार पर व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकारों की चर्चा किसने की है, तो ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने है जो कि सृजनात्मकता मौलिकता परिणामों को लेकर है, तो इसका जो राइट आंसर होगा को एंड को इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगर बात की जाए बी एफ स्किनर को लेकर, बच्चों की भाषा का विकास होता है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड अनुकरण और प्रबलन के फलस्वरूप। अगला क्वेश्चन आप सभी को देखने के लिए मिलता है, मूल प्रवृत्ति के चौदह प्रकार से डैश ने वर्गीकृत किया है, तो किसने किया अभी पूछा भी गया था, सेम क्वेश्चन आप सभी को पूछने के लिए मिला था, जहां पे मैंने आपको फोर्टीन आंसर भी बताया था, ठीक है। इसी के साथ अगर बात की जाती है अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा अगर बात की जाए एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवदान कथन है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, तो ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा डम्बल। इसी के साथ अगर बात की जाए तो निम्नलिखित में से किसका नाम सृजनात्मक शास्त्र से के पिता से जुड़ा हुआ है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने, गॉल्टन इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, बारह से लेकर सोलह वर्ष के बालकों हेतु हिंदी व डॉक्टर एस जलोटा ने कौन से परीक्षण प्रतिपादित किया, चार ऑप्शन आप सभी के सामने, राइट आंसर आप सभी को यहाँ बताना था, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, साधारण मानसिक योग्यता परीक्षण। इसी के साथ बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया, तो स्पीयरमैन इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। टोटल तीस में से कितने आप सभी के सही गए कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। काफ़ी जल्दी जल्दी आप सभी को कवर करवाने तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
अगला क्वेश्चन आप सभी को देखने के लिए मिलता है, जो कि आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, जो कि आप सभी को पहले इसको पढ़ना पड़ेगा, गद्यांश को गद्यांश को पढ़ने के बाद आप सभी को आंसर देना होगा, लेकिन मैं आपको सीधे यहाँ से आंसर देना का प्रयास करूंगा। तो 31 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ? वैशाली के अंदर। अगर बात की जाए ऑप्शन नंबर 33 को लेकर तो ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में 34 को लेकर, तो यहाँ पूछा गया है कि यहाँ पर उनकी आयु कितनी थी, तो 35 आप सभी को याद रखनी है, जो कि आप सभी ने बता दी होगी। शुद्धि धर्म का अर्थ क्या है आप सभी को याद रखना है, वैदिक धर्म इसका बिल्कुल राइट आंसर है। डा का उच्चारण स्थान क्या होगा? नासिक इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन। चार गज मलमल को लेकर आप सभी से पूछा गया तो ये क्या है? परिणाम बोधक, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। समास का विलोम आप सभी से पूछा गया तो व्यास इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन। अगर बात की जाए शून्य के तत्सम को लेकर तो इसका जो राइट आंसर होगा शून्य, ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर है शून्य। इसी के साथ अगर बात की जाए आँख की किरकिरी होने का अर्थ आप सभी से पूछा गया था। आँख की किरकिरी होने का जो अर्थ है यहाँ से दो ऑप्शन हो सकते हैं, आपने कौन सा लगाया कमेंट करके अवश्य बताना। हालांकि हो सकता है कि अप्रिय लगना, ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। कोई होता है ना कि हमारी आंखों में ये कर सकता है, है ना, तो सेम यहाँ पे हमें अप्रिय लगता है, या फिर हो सकता है कि कष्टदायक होना, कि हमारे लिए तो कष्टदायक बन चुका है, तो दोनों ही यहाँ पे हो सकते हैं। अब आयोग किसको मानेगा डिपेंड करेगा पीएनपी के ऊपर। बाकी आपको क्या लगता है कमेंट करके बताइएगा। निम्न में से किस शब्द की वर्तनी सही है आप सभी को याद रखना, ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से दोबारा से आप सभी से वर्तनी पूछी गई तो पैतक इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। इसी के साथ अगर बात की शाह ध्वनि से आप सभी से पूछी गई तो तालु इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसके साथ अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, अगला है अत्यंत शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग आप सभी से पूछा गया तो अति इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने आता है जो कि है उपत्यका, इसका अर्थ क्या होता है? पर्वत के पास की भूमि, ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से मौखिक अभिव्यक्ति का रूप आप सभी से पूछा गया है तो आशु भाषण इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। हिंदी भाषा की बोलियां आप सभी से पूछेंगे टोटल अठारह, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सामाजिक शब्द में मूल शब्द का प्रत्यय आप सभी से पूछा गया है तो समाज प्लस एक इसका ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर है। इसके अलावा अगर बात की जाए तत्व पत्रिका के संपादन का नाम आप सभी से पूछा गया तो ऑप्शन नंबर टू अखिलेश इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। बारह प्लस अगर बात की जाए लॉ कुकर जीवे, मतलब आप सभी से पूछा गया इसके बारे में सिंपल शब्दों में समझाना चाहूँ तो ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अकाल का पर्यायवाची आप सभी से पूछा गया तो दुर्भिक्ष इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन। इसी के साथ अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा मिश्र वाक्य नहीं है? चार ऑप्शन में से राइट आंसर होगा अध्यापक को देखते हुए छात्र पढ़ते हैं, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जिसकी पूर्व से कोई आशा ना हो, अप्रत्याशित, जैसा कि आप सभी ने देखा है कई बार उत्तर प्रदेश के अंदर परिणाम भी देखने के लिए मिलते हैं परीक्षाओं के। मुझसे उठा नहीं गया, ऑप्शन नंबर कौन सा राइट आंसर होगा? ऑप्शन नंबर थर्ड मुझसे उठा नहीं गया भाववाच्य है। अगर बात की जाए निष्कपट को लेकर तो यहाँ से आप सभी के सामने निह प्लस कपट इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
इस देश में हिंदी भाषा का प्रयोग लिखने एवं बोलने में किया जाता है, तो आप सभी को बताना है कौन सा होगा। ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान, दक्षिण अफ्रीका, इन सभी को छोड़कर मॉरिशस इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सूर सागर किस भाषा की रचना है? चार ऑप्शन आप सभी के सामने, राइट आंसर आपको पता होना चाहिए, ब्रज भाषा की रचना है, ऑप्शन नंबर थर्ड। इसके अलावा अगर बात की जाए वीरों को कैसा वसंत कविता किसकी लिखी है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने, सुभद्रा कुमारी चौहान इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। क्षेत्रीय में कौन सा विशेषण है आप सभी को याद रखना है, गुणवाचक इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। चौराहा शब्द आप सभी से पूछा गया कौन सा समास है, तो द्विगु समास इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड। इसी के साथ अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, जो कि है पर्यावरण अध्ययन को लेकर। पर्यावरण अध्ययन की अगर बात की है तो सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, आप सभी को याद रखना है, शांत घाटी, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। एलपीजी के संदर्भ में क्या असत्य आप सभी को याद रखना है कि मीथेन का उत्सर्जन करता है, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगर बात की है पारिस्थितिक तंत्र के घटक के बारे में तो ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मकर रेखा के बारे में आप सभी को याद रखना, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, साउथ की, ठीक है। इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था, तो ट्रांसलेट इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कहाँ आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण सर्वाधिक है, ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसके अलावा अगर बात की जाए 27 को लेकर तो यहाँ पर थोड़ा सा डाउट है, इसके बारे में दो क्वेश्चन के आंसर लगाएं, मतलब जैसा कि हमने पहले ही बताया, बाकी इसके बारे में आपको क्या लगता है कमेंट करके बताइएगा। वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम पारित किया गया था, चार ऑप्शन आप सभी के सामने, उन्नीस सौ बहत्तर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। वायुमंडल के ऊपरी सीमा पर प्रति इकाई क्षेत्र में प्राप्त होने वाली सौर विकिरण कहलाती है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने, सौर स्थिरांक इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा अगर बात की जाए किस देश के संविधान से मौलिक कर्तव्य लिया गया है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, मतलब कि रूस, ठीक है, रूस की यहाँ पर बात की जा रही रसिया। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने आता है जो कि संबंधित है घास भूमि क्षेत्र के परितंत्र के खाद्य श्रृंखला से सबसे उच्च स्तर का उपभोक्ता है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, मांसाहारी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। इसके अलावा वायुमंडल का प्रमुख स्तर जो पृथ्वी के सबसे पास है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, क्षोभ मंडल इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। भारतीय संसद के द्वारा जैव विविधता अधिनियम पारित किया गया था 2002 के अंदर, ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सी कृषि करने की प्रक्रिया पर्यावरण संरक्षण सहायक है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, जैविक खेती इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अम्लीय वर्षा से संबंधित आप सभी को याद रखना है sulphuric acid option number four इसका बिल्कुल राइट आंसर है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ से आशय आप सभी को याद रखना है world wide fund, option number third इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। कितने लोगों ने फाइट लगा दिया कमेंट करके बताइएगा। फूलों की घाटी अवस्थित है, इसके बारे में चार ऑप्शन आप सभी को बताना है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो उत्तराखंड इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, है ना। अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, भारतीय निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी मुख्य रूप से प्रदूषण के मापन से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड। इसके साथ ही कैटोपेक्सी के बारे में आप सभी से पूछा गया तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा, एंडीज में। तिब्बत की अगर बात की जाए, संगापो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है, तो ब्रह्मपुत्र इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड।
अगला आप सभी के सामने आता है, ध्रुव तारा कहा जाता है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने, तो उत्तरी तारे को ध्रुव तारा कहा जाता है, ऑप्शन नंबर वन। अगर बात की जाए भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब से शुरू किया गया था, तो 1973 इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। पहले से टिक लगा के रखे हुए थे आप सभी के लिए, जिससे कि क्वेश्चन के आंसर जल्दी बताए जा सकें। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन आप सभी के सामने, तो मध्य प्रदेश इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। लखनऊ समझौता दो हज़ार उन्नीस सौ सोलह की अगर बात की जाए तो किन के मध्य किया गया था? कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के मध्य। ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। साथ ही अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में, जंगली गधों का अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा, कच्छ मतलब गुजरात में। कार्बन डेंटिंग संदर्भित करता है प्राचीन स्थलों की मौजूद हड्डियों या फिर सामग्रियों के। ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। संविधान सभा के कब राष्ट्रगान को अपनाया गया था? तो 1950 इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बायोमैग्निफिकेशन के बारे में अगर बात की जाए तो ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगर बात की जाए निम्नलिखित में से कौन जैव मंडल का अजैविक घटक नहीं है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और कवक इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। इसी के साथ ग्रीन पीस इंटरनेशनल मुख्यालय अवस्थित है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, एम्स्टर्डम ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिलहाल अगर बात की जाए तो इंग्लिश का आप सभी का रह गया है, मैथ का आप सभी का रह गया है और संस्कृत का। चलिए पहले हम बात कर लेते हैं संस्कृत को लेकर। संस्कृत के बाद इंग्लिश और मैथ को लेकर अलग से एक वीडियो बना दिया जाएगा, लेकिन वो तभी बनाया जाएगा जब आप सभी कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि वीडियो बनाने में मेहनत बहुत लगती है, आप लोग लाइक और शेयर करना भी भूल जाते हैं। यहाँ पे अगर बात की सिक्सटी वन को लेकर तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मनोरथ की अगर बात की तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। दान के कर्म के द्वारा कर्ता के संतुष्ट करने वाला आप सभी से पूछा गया था, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। इसी के साथ अगर बात की सिक्सटी फोर को लेकर, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। मुझे संस्कृत अच्छी लगती है, यहाँ पे लिखा हुआ है, पूछा गया वो बताना है आप सभी को, तो महासंस्कृत रोचते ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। शिशु मोदकाय रोदती आप सभी से पूछा गया उदाहरण को लेकर, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। उच्चे को लेकर अगर बात की उदाहरण के बारे में, तो यहाँ पे थोड़ा सा इसको लेकर कन्फ्यूजन है, फिलहाल छोड़ देते हैं। अगर बात की जाए ऊष्म वर्णों के बोधक के प्रत्याहार के बारे में, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। पठनी के रूप के बारे में आप सभी से पूछा गया तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड। छह मिलकर बनाए आप सभी को याद रखना है क और श से, तो ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन। जो पहले से टिक लगा के रखें वो सभी टिक सही हैं, तो आप सभी परेशान मत होना, मैं नहीं लगाए हैं। अट्ट प्रत्याहार के बारे में आप सभी से पूछा गया तो ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कारक में यदि प्रकृति है तो क प्रत्यय आप सभी को याद रखना, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सेवेंटी थ्री की अगर बात की जाए तो ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सेवेंटी फोर के अंदर जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, रामायण।
75 के अंदर जो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा 75 में। 76 की अगर बात की जाए तो ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर है। 77 की अगर बात की जाए तो 71 का 77 का जो राइट आंसर हो जाएगा वन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। 78 में अगर आप जानना चाहते हैं तो ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। इसके अलावा 79 की अगर बात की जाए तो 95 इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। 80 की अगर बात की जाए तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ 81 के अंदर अगर हम जाते हैं तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। इसी के साथ नीचे आप सभी के सामने कुछ गद्यांश दिया गया जिसको पढ़ने के बाद आप सभी को आंसर देने हैं। लेकिन अगर बात की जाए इसकी आंसर्स को लेकर तो यहाँ पे 82 का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में तो 83 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। 84 की तरफ जाना चाहें तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगर बात की जाए अपने अगले क्वेश्चन के बारे में तो अगला क्वेश्चन आप सभी को देखने के लिए मिलता है 86 का। 86 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू होगा। 87 की अगर बात की तो ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। 88 की अगर बात की जाए तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। 89 की अगर बात की जाए तो ऑप्शन नंबर थर्ड, और साथ ही अगर बात की 90 को लेकर तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका भी बिल्कुल राइट आंसर है। ये हो जाते हैं दोस्तों लगभग सभी के सभी क्वेश्चन। अगर बात की जाए इंग्लिश को लेकर, साथ ही अगर बात की जाए आपके मैथ को लेकर, अभी इसका रह गया है, आप सभी कमेंट करके अवश्य बताइएगा। बाकी जो भी रह गया उसका भी आप सभी को यहाँ से जो आंसर है प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।